जैसा कि आप जानते हो, ट्विटर जानकारी का एक अच्छा माध्यम है और आज के समय में हम ऑथेंटिक जानकारी के लिए ट्विटर ही खंगालते हैं। चाहे फिर देश के कोई मशहूर राजनेता हो या अभिनेता, सब अपनी बात रखने के लिए ट्विटर पर विश्वास करते हैं। नमस्कार, मैं सजल रघुवंशी स्वागत करता हूं आपका WEYuva के नए प्रोग्राम ट्विटर वॉर में। आज हम बात करेंगे कांग्रेस के ट्वीट्स पर जो कांग्रेस के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ने पोस्ट की है। पहला ट्वीट 3 जनवरी को कांग्रेस ने ट्विटर पर एक वीडियो साझा कर लिखा कि साल बदला है, किसान का हाल वही है। यह ट्वीट कांग्रेस ने मध्य प्रदेश में नीमच के एक किसान द्वारा 40 बोरी लहसुन नाले में बहा देने के बाद किया था। इस ट्वीट के जरिए कांग्रेस ने किसान की हालत दर्शाने की कोशिश की और साथ में भाजपा पर सीधा निशाना साधा। वहीं कहीं ना कहीं यह अनुमान भी लगाया जा सकता है इस ट्वीट के माध्यम से कि कांग्रेस सत्ता में आने की वापस कोशिश कर रही है। दूसरा ट्वीट हाल ही में हरियाणा की भाजपा सरकार में खेल मंत्री रहे संदीप सिंह पर एक महिला कोच द्वारा छेड़छाड़ का आरोप लगाने वाला वीडियो कांग्रेस ने 31 दिसंबर को ट्वीट किया और लिखा कि यह है बेटी बचाओ का नारा देने वालों का चाल चरित्र और चेहरा। इस ट्वीट को पढ़ने के बाद यह साफ-साफ नजर आता है कि कांग्रेस किस तरह से पक्ष की हर गलतियों पर बारीकी से नजर रख रही है। इन सब ट्वीट्स के अलावा कांग्रेस ने 5 जनवरी को ट्विटर पर भाजपा से 3 सवाल भी पूछे जो कि जैन समाज के धार्मिक स्थलों को पर्यटन जोन बनाने के फैसले से संबंधित हैं। पहला सवाल, क्या यह एक राजनीतिक साजिश है? दूसरा सवाल कांग्रेस ने दागा, क्या बीजेपी की गुजरात सरकार ने जैन धर्म के तीर्थ स्थलों का जानबूझकर अपमान किया है? तीसरा सवाल, क्या मोदी सरकार पारसनाथ पहाड़ियों और पवित्र शिखर जी को इको सेंसिटिव जोन पर्यटन स्थल घोषित करने की अधिसूचना वापस लेगी? यह सवाल कांग्रेस के प्रवक्ता राज खैर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए पूछे हैं, जिसका एक छोटी सी क्लिप कांग्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल पर भी साझा की।
तो हमारे तीन सवाल हैं भारतीय जनता पार्टी से इसी मुद्दे को लेकर कि जो प्राचीन जैन धर्म की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए लगातार भारतीय जनता पार्टी कदम क्यों उठा रही है, क्या यह एक सोची समझी राजनैतिक साजिश के तहत हो रहा है? उदाहरण हमारे प्रदीप भाई ने दिया 2003 का जो एक बिल मोदी जी जब मुख्यमंत्री थे गुजरात में लाए थे।
क्या भाजपा की गुजरात सरकार ने जैन तीर्थ स्थलों का जानबूझकर अपमान नहीं किया? और सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि क्या मोदी सरकार पारसनाथ पहाड़ियों और पवित्र शिखर जी को इको सेंसिटिव जोन घोषित करने और उसे पर्यटन स्थल में बदलने की अपनी अधिसूचना वापस लेगी? और अगर नहीं वापस लेते तो क्या ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 25 की खुलेआम अवहेलना नहीं है? ये हमारे कुछ महत्वपूर्ण सवाल हैं मोदी सरकार से, जिसका नारा है सबका साथ सबका विकास, और चुन चुन कर विनाशकारी काम किए जा रहे हैं।
इन सब ट्वीट्स को देखकर आप लोगों को ये साफ नजर आ रहा होगा कि भारत जोड़ो यात्रा के अलावा भी कांग्रेस अपने सोशल मीडिया हैंडल पर मजबूती से सक्रिय है। क्या ट्विटर वॉर से हो पाएगी कांग्रेस की नैया पार? ये तो 2024 का लोकसभा चुनाव ही बताएगा। पर ऐसे अनेकों ट्वीट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ WEYuva पर। धन्यवाद।